First of all VNN का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। Thank you very much for calling me. ये जो चाइना और भारत के बीच में जिस प्रकार से पिछले दो महीने से लगातार जो संघर्ष चल रहा है, गतिरोध चल रहा है और फेसअप जो चल रहा है, इसके कारण उन्होंने अभी अपने जो पड़ोसी देश है या अपने बलबूते पर तो वो तैयारी नहीं कर सकता है, लेकिन उन्होंने जिस प्रकार से पाकिस्तान का सहारा लेकर के पाकिस्तान ने भी जिस प्रकार से गिलगित बाल, बाल्टिस्तान का जो एरिया है, जहाँ पे बीस हज़ार की फ़ौज को वहाँ पे डिप्लॉयमेंट कर दिया है जो चाइना की मदद के लिए, और साथ ही साथ उन्होंने जितने भी पाकिस्तान के एयरबेस है उनको भी इस्तेमाल करने की पूरी पूरी कवायद शुरू कर दी है। और साथ ही साथ जहाँ से भारत के साथ gujarat में जहाँ पाकिस्तान की सीमा लगी हुई है, जहाँ जिसको कि हम इंटरनेशनल बॉर्डर के नाम से जानते हैं, पूरे भारत में पाकिस्तान के साथ हमारी जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वो 3323 किलोमीटर्स है। उसमें से gujarat को अगर हम लेते हैं पाकिस्तान के साथ तो ये 506 किलोमीटर की लंबी अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर है और वहाँ से 20 किलोमीटर की दूरी पर जो पाकिस्तान का जो जगह है उस जगह के अंदर उन्होंने एयरबेस पहले से वो एक्टिवेट था, उसको रीएक्टिवेट करके वहाँ पे एयरबेस बनाया है ताकि भारत को चारों तरफ से घेराव करते हुए पूरी तरह से दबाव में डाला जाए। एक तरफ से साउथ चाइना सी, जहाँ पर उन्होंने अपने युद्धपोत लगाए हैं, भारत ने भी हिंद महासागर के अंदर उनका पूरा सामना करने के लिए आईएनएस विक्रमादित्य और दूसरे हमारे फाइटर प्लेन वहाँ भी तैनात किया है। और यूएसए भारत की मदद के लिए उसके अति आधुनिक जो युद्धपोत है, जो उनके स्टीमर्स हैं, ये सारे तमाम वहाँ पर उन्होंने डिप्लॉयमेंट कर दिए हैं। और जिस प्रकार से आज चाइना के अंदर भारत पर अटैक करने के लिए उनके पास मात्र और मात्र तीन एयरबेस हैं, जो तीन एयरबेस भी वहाँ से अगर इसको भारत पर अटैक करना है तो कम से कम उसको एक घंटे की बाई एयर ट्रैवलिंग करके वो भारत की हद तक पहुंच सकता है कि उसकी हद के आसपास कहीं भी कोई एयर स्ट्रिप नहीं है। इसलिए उन्होंने पाकिस्तान का सहारा लिया है।
नेपाल का भी वो कोशिश कर सकता है, लेकिन आप लोगों ने देखा होगा कि त्रिपुटी चाइना, नेपाल और पाकिस्तान तीनों को उकसाया है भारत के खिलाफ कि अभी आप हमारी मदद के लिए आ जाए। कारण क्या है कि पाकिस्तान तो पूरा चाइना का फुल्ली डिपेंडेंट है और नेपाल भी धीरे धीरे करके थोड़ा उनको जब स्वाद चखा तो ओली गवर्नमेंट ने भारत के खिलाफ जहर उगलना शुरू किया। और वो जगह है जो उत्तराखंड में, जहाँ पे हम काला पानी बोलते हैं, लिम्पिया धारा बोलते हैं, और ये जो सबसे ऊंची जगह है जहाँ पर नेपाल, चाइना और भारत ये तीनों की बॉर्डर वहाँ पे लगती है। और वो जगह है जिस जगह पे भारत ने अपनी सीमा के अंदर रोड स्ट्रक्चर बनाया है। पहले इसी जगह से अगर हमें मानसरोवर लेक जाना है तो वहाँ से दो हफ्ते का समय लगता था, लेकिन जब से ये इंफ्रास्ट्रक्चर बना है तो इस बनने के बाद में एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है वहाँ पे कैलाश मानसरोवर भी पहुँच सकते हैं। तो ये चाइना को बड़ा कष्ट हो रहा है कि भारत हर जगह पे, जिस प्रकार से अगर हम सिक्किम में चले जाए, चाइना के साथ हमारे जो पांच राज्यों में से जिस प्रकार से सीमा रेखा निकलती है, वो सबसे हमारा ऊंचा एयरबेस वो ये जो है बेगम ओल्ड ओल्डी बेग जो अपना एयरबेस है, जो कि 14,240 फीट की ऊंचाई से हम पूरी चाइना की ये जो गलवान घाटी है, जो कि डिस्प्यूटेड पॉइंट है, जहाँ पे फिंगर पॉइंट है वन टू फोर, वो इंडिया उस पर अपना कब्जा जमाए हुई है और फोर टू एट वो चाइना के पास है। और जो मिडल पॉइंट है जहाँ से ये डिस्प्यूट स्टार्ट हुआ है, ये जो अपनी गोल्डी बेग बेगम ओल्डी जो है, जहाँ पे ये एयरबेस बना हुआ है, ये तकरीबन अपना, वैसे देखा जाए तो ये मीडिया चैनल के थ्रू हम नहीं बोलना चाहिए, लेकिन 250 किलोमीटर की दूरी पर ये जो हाईएस्ट पॉइंट आया है दुनिया का, जहाँ से भारत भारत के पास बहुत सारे एयरबेस है, इसलिए हमें किसी भी चिंता का कोई कारण नहीं है। और आज जो चाइना घबराया हुआ तो कारण यही है कि उनके पास सबसे पहली तो उनके जो फाइटर है एफ थर्टी फाइव है या दूसरे जो फाइटर हैं, वो फाइटर को रीफिलिंग की कोई फैसिलिटी नहीं है उसको, इसलिए छोटी छोटी स्ट्रिप में उतार करके उसको आधा घंटा चले उतना ही उसके पास फ्यूल उनके फाइटरों में रहता है। और आज इस प्रकार भारत के पास अति आधुनिक ब्राह्मोस मिसाइल है, इस मिसाइल का कोई तोड़ चाइना के पास नहीं है। और इस मिसाइल को चलाने के लिए आज हमें जो राफेल विमान की जो हमें आवश्यकता पड़ी और राफेल हमने जो खरीदा है, और यही राफेल है कि इतना बड़ा पेलोड 70 टन का जो पेलोड है ये इसके पूरा उसमें कैरी कर सकता है और दुश्मन के एरिए में जाकर के वहाँ पे पूरा सर्वनाश कर सकते हैं। इतनी ताकत जो है हमारे पास ये ब्राह्मोस मिसाइल में है और उस ब्राह्मोस मिसाइल जो है उनकी किसी भी रडार में नहीं आता है, इसलिए ये बहुत ही ज़रूरी है। और आप लोगों ने अभी-अभी ताज़ा देखा होगा कि भारत के संरक्षण मंत्री उनके जो 75 इयर्स जो पूरे हुए थे उनका सेलिब्रेशन के लिए जब गए थे तो वहाँ पे भी वो रक्षा सौदा करके आए हैं। और उस रक्षा सौदा में हमने चार एस फोर हंड्रेड जो मिसाइल है, अभी इस दुनिया के अंदर सबसे अगर अत्याधुनिक कोई मिसाइल है तो एस फोर हंड्रेड है, जो 400 किलोमीटर की मारक क्षमता रखती है और न्यूक्लियर हेड सक्षम है कि दुश्मन का कोई भी जहाज अगर आपकी सीमा में आ जाए, फॉर एग्जांपल अगर हमने एक एस फोर हंड्रेड ये अपना बेगम बेग ओल्डी में अगर लगाई है तो वहां से 400 किलोमीटर से अगर चाइना का कोई भी फाइटर उड़ान भरता है हमारी तरफ, तो वो पहले तो रडार के द्वारा ही उसको वहां पे ख़त्म कर दिया जाएगा, अपनी सीमा के अंदर एंट्री उसको नहीं मिल सकती है। यानी कि चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो दुनिया का कोई भी देश हो, अगर भारत पर आक्रमण करने की चेष्टा करेगा तो 400 किलोमीटर के दायरे में किसी भी मिसाइल को, किसी भी फाइटर को वो तहस नहस कर सकता है। तो वो क्षमता उसका रक्षा सौदा में रशिया से हमने, हमारे भारत के रक्षा मंत्री ने रिक्वेस्ट किया है कि जल्द से जल्द इसकी जो डिलीवरी है वो भारत को दी जाए। और इसके साथ साथ मिग 29 वो भी 21 उसका सौदा करके आए हैं। इसके अलावा दूसरी जो अत्याधुनिक हमें आमनेशन की ज़रूरत पड़ती है, कारण क्या है, जब हम बड़े-बड़े फाइटर, बड़ी-बड़ी मिसाइलें तो ज़रूर खरीद लेते हैं, हथियार ज़रूर खरीद लेते हैं, लेकिन आमनेशन नहीं खरीदते हैं। कारण क्या है, आमनेशन की एक सेल्फ लाइफ होती है कि एक दो साल या तीन साल के बाद वो आपके लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन सकता है, तो इसलिए उसको हम स्टोरेज नहीं करते हैं। तो ये अभी आमनेशन का भी भारी मात्रा में ऑर्डर दे दिया गया है। हम अपनी तरफ से चारों तरफ से हमारी बॉर्डर को भारत ने सुचारू रूप से सुरक्षित कर लिया है, इसलिए भारत को अभी किसी भी प्रकार की कोई चिंता की आवश्यकता नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी अगर कोई बात है तो हमारे पास जो वॉरफेयर है, हाई अल्टीट्यूड वॉरफेयर, उस हाई अल्टीट्यूड वॉरफेयर में हमारे जो जवान वहाँ पे माउंटेन रेजिमेंट, माउंटेन डिवीजन जो तैनात है, वो चाइना उसका मुकाबला नहीं कर सकती। चाइना के पास वो मनोबल नहीं है जो मनोबल भारत के पास है, कारण कि वहाँ कम्युनिस्ट कंट्री होने के नाते वन चाइल्ड जो पॉलिसी है, हर एक परिवार से एक एक बच्चा होता तो सारे परिवार वाले चिंतित रहते हैं, और जब उनके बच्चे की पोस्टिंग हाई अल्टीट्यूड एरिया में होती है तो या तो वो अपना रेजिग्नेशन डाल देता है या थोड़े समय में वहाँ से निकल करके जल्दी वापस आ जाता है। तो इसलिए सबसे अगर मनोबल उसका नीचा हो और दूसरा ये माउंटेनियरिंग ट्रेनिंग के अंदर वो ज़्यादा देर तक हमारे सामने टिक नहीं सकता है। और हमारी सेना आज 1984 में ऑपरेशन मेघदूत जब हुआ और सियाचिन ग्लेशियर में पाकिस्तान ने घुसने की कोशिश करी थी, ये हमारा जो एरिया है 76 किलोमीटर का एरिया है, वो एरिया में हमने विजय प्राप्त करी। उस विजय का दावेदार में मैं भी शामिल था 1984 में ऑपरेशन मेघदूत में, जो भारत पाकिस्तान के साथ जो फेस ऑफ हुआ था, जो टक्कर हुई थी, और उसमें हमने 13 अप्रैल 1984 में वहाँ पे हमने विजय प्राप्त करी थी। और उसका जो सारा श्रेय वो जाता है हमारी भारतीय एयरफोर्स को कि हमारी जो एयरफोर्स है, आज हमारे पास इतने अत्याधुनिक हेलीकॉप्टर्स हैं, चाहे वो चिनूक हेलीकॉप्टर हो, अपाचे हो, और दूसरे जितने भी युद्ध लायक जितने भी हमारे हेलीकॉप्टर्स हैं वो बड़े भारी मात्रा में सक्षम हैं। और <clears throat> हमारी जो डिप्लोमेसी है, मौजूदा सरकार भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की विश्व के देशों के साथ जो उन्होंने विदेश नीति बनाई है, उन लोगों के साथ जो रिश्ता बनाया है, जिसके कारण ओपन चैलेंज करी है अमेरिका ने, यूएसए ने कि हम आपके साथ हैं जहां आपको ज़रूरत होती है। तो इसलिए उन्होंने सबसे पहले तमाम युद्धवाहक जहाज जितने भी हैं वो साउथ चाइना जो सी है, उस सी के अंदर वहाँ पे उन्होंने पूरा डिप्लॉयमेंट कर दिया है। और आज और पूरी दुनिया जानती है कि ये जो पेंडेमिक है, इस पेंडेमिक के कारण आज चाइना की जो दुर्दशा हो रही है कि जब जब चाइना के ऊपर संकट आया है तो तुरंत ही उन्होंने बॉर्डर डिस्प्यूट का मसला इमीडिएटली उठाया है, और जब जब उनका जीडीपी नीचे गया है तो दुनिया का ध्यान वहां से हटाने के लिए जिस प्रकार चाइना है चौदह कंट्री के साथ बॉर्डर के साथ घिरा हुआ है, वो आप नॉर्थ कोरिया नॉर्थ कोरिया से शुरू करके North Korea, Mongolia, Laos, Russia, Bharat, Pakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan और म्यांमार, नेपाल, भूटान, ये सारे जो चौदह कंट्री है उनके साथ भी उनके कोई हेल्दी रिलेशनशिप नहीं है। उसके साथ साथ आप लोगों ने देखा होगा कि जो ताइवान, ताइवान के साथ भी, ताइवान तो काफ़ी वहाँ से दूर है, 240 से 300 किलोमीटर दूर है, लेकिन उनको भी अपनी धौंस में करने के लिए उनके फाइटर भेजे थे, उन फाइटरों को वापस भगा दिया गया था। हांगकांग जो कि 30 किलोमीटर की बॉर्डर लगती है, हांगकांग को भी उन्होंने डिस्टर्ब करने की कोशिश की थी, क्यों 1997 में ये अंग्रेजों से आज़ाद उन्होंने कराया था। और दूसरा जो 1999 में जहाँ पे ये गोवा की, ये इनकी जो पोर्टुगीज़ की सरकार थी, तो उन्होंने मकाऊ करके जगह है, 3 किलोमीटर खाली बॉर्डर है, तो वहाँ भी उन्होंने अपने हर जगह पे बेस लगाने की कोशिश करी है। तो जिस प्रकार की चाइना की साम्यवादी नीति है, विस्तारवादी नीति है, जिसके कारण वो कहीं भी सेट नहीं हो पाता, हर जगह पे अपने कब्जे में करना चाहता है लोगों के। चाइना के, ये नेपाल के भी कई डिस्ट्रिक्ट उन्होंने उनकी ज़मीन को दबा करके रखा है। और आज जिस प्रकार भारत की स्थिति बनी हुई है, सबसे पहले दुनिया के तमाम देश भारत के साथ हैं, चाहे वो इजराइल हो, चाहे यूके हो, जर्मनी हो, जापान हो, ऑस्ट्रेलिया हो या जो यूएसए हो, ये तमाम भारत देश हमारे साथ है। कारण कि जब से ये पेंडेमिक आया है कोविड नाइन्टीन और कोरोना वायरस जो वुहान सिटी से स्टार्ट होकर के आज पूरी दुनिया को इतनी हालत में, बुरी हालत में कर दिया है, जो आप और हम सभी जानते हैं। तो ये आज चाइना के साथ जिस प्रकार से हमें व्यवहार करना चाहिए, चाहे वो वायुसेना के रास्ते हो, चाहे वो थल सेना के रास्ते अगर आप देखना चाहे तो हमारी जो आर्टिलरी कंप्लीट वहाँ पे दौलत बेग ओल्डी के साथ जहाँ बॉर्डर लग रही है, वहाँ पे तमाम प्रकार की F S seventy seven B O two Bofors टैंकों को लगाया गया है, आर्टिलरी गनों को लगाया गया है, टैंक टी नाइन्टी को लगाया गया है, अर्जुन टैंक को लगाया गया है, और जितनी भी होवित्जर गन है जिसकी मारक क्षमता अगर बोफोर्स की देखा जाए तो 35 से 40 किलोमीटर तक वो हाई एल्टीट्यूड के अंदर भी अपनी मारक क्षमता के साथ बहुत तेज़ी से दुश्मन पर वार करती है और उनका नामो निशान मिटा देती है। जिस प्रकार टी नाइन्टी जो है वो भी हमारी जो टैंक है वो भी खतरनाक टैंक है। इस प्रकार से हर जगह पे, चाहे वो सियाचिन ग्लेशियर का एरिया हो, चाहे वो अक्साई चीन का एरिया हो, जो डिस्प्यूटेड है, 1962 में चाइना ने अवैध कब्जा करके रखा हुआ है। जिस प्रकार पाकिस्तान ने हमारी ज़मीन पर अवैध कर्जा जो 740 किलोमीटर लंबी एलओसी लाइन ऑफ कंट्रोल है, जहां पर भारत और पाकिस्तान के बीच में 1948 में, 47 में जो उनके साथ फेस ऑफ हुआ था, जो वॉर हुआ था, उस वॉर के समय हमारी जो ज़मीन उन्होंने जीती वो वापस हमें नहीं करी। वो आज़ाद कश्मीर के नाम से और दूसरी गिलगित बाल्टिस्तान के नाम से जाना जाता है। और वहाँ पे आज पाकिस्तान ने भी अपनी दो डिवीज़न को खड़ा करके वहाँ रखा है चाइना को सपोर्ट करने के लिए। उनको डर ये बैठा है कि हिंदुस्तान किसी भी वक्त पाक ऑक्यूपाई कश्मीर के ऊपर अटैक कर सकता है और वहाँ की जो जनता है वो भारत की सपोर्ट में है। भारत किसी भी वक्त जो अक्साई चीन के ऊपर अपना कब्जा जमा सकता है, अटैक कर सकता है। और जिस प्रकार से चाइना ने CPEC China Pakistan economic corridor जो बनाया है, जो सियाचिन ग्लेशियर के रास्ते से पीछे की तरफ निकलता है, उस रास्ते को जो चाइना से पहले क्या होता था, चाइना को पूरा भारत का भ्रमण करके वहां पे कोई भी सामान की सप्लाई चेन को पहुंचाते थे, लेकिन अभी ये जब से सीपीईसी बनाया है तो ये भी हमारे दौलत बेग ओल्डी की निगरानी में है, सियाचिन ग्लेशियर की निगरानी में है। दौलत बेग ओल्डी से हमारा जो दुनिया का सबसे ऊंचा हाईएस्ट बैटलफील्ड है वो सियाचिन ग्लेशियर है, जहां भी हमने अपनी गने, हमारे रडार्स और हमारी आर्मी वहां पे डिप्लॉयड है। तो इस प्रकार से 740 किलोमीटर लंबी एलओसी जो कि ये डिमार्केटेड तो भारत और पाकिस्तान के बीच में है, लेकिन जिस प्रकार चाइना के साथ जो डिस्प्यूट चल रहा है ये बहुत पहले का है कि उनकी कोई एलएसी जो है वो कहीं डिमार्केटेड नहीं है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के जिसको नाम से हम जानते हैं वो है 4062 किलोमीटर और उसमें से जो 3348 किलोमीटर ऐसी डिस्प्यूट लाइन है जो कि न तो उनके नक्शे में कहीं दिखाई देती न हमारे नक्शे में। सर हेनरी जो मैकमोहन आया था उस समय ये चाइना ने और ब्रिटिश इंडिया एंड जो तिब्बत है, ये तीनों ने उस दस्तावेज पे साइन किया था, लेकिन उसको वो चाइना मानने से इनकार करता है। और आज जिस प्रकार से चाइना कभी हमारे एरिया के अंदर घुस आता है, कभी भारत उसके एरिया में चला जाता है, बिकॉज ये कंफ्यूजन है, ये कोई डिमार्केटेड लाइन नहीं है। जिस प्रकार से एलओसी में हमने बार्ब्ड वायर फेंसिंग और हाई रेज लाइन जो बनाई है और पाकिस्तान के साथ हमारी जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वहाँ पे हमने डेढ़ लाख तो हमारे हलोजन लैंप लगाए हैं और पचास हजार हाई राइज पोल लगाए हैं, जिससे कि रात के समय भी अगर कोई मूवमेंट हो रही है तो कैमरे के अंदर तुरंत वहां से कैद हो जाएगी। तमाम इंटरनेशनल बॉर्डर हमारी सीसीटीवी कैमरा से लेस है। थोड़ा सा भी अगर हरकत करेगा वहां से पाकिस्तान, चाइना, कोई भी कंट्री, तो तुरंत वो हमारे कैमरे के अंदर कैद हो जाएगा और तुरंत उसकी जो कनेक्टिविटी है ये हमारे ऑप्स रूम होता है, ऑपरेशन रूम के अंदर सीधी चली जाती है और उसके साथ साथ वो कार्रवाई शुरू हो जाती है। और जिस प्रकार से ड्रोन पूरी हमारी इंटरनेशनल बॉर्डर को, लाइन ऑफ कंट्रोल को और एलएसी को निगरानी रखे हुए हैं, साथ ही साथ हमारे एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन जो कि पाकिस्तान और सियाचिन ग्लेशियर को सेपरेट करती है, उसको एजीपीएल बोलते हैं। भारत और चाइना के साथ हमारी जो बॉर्डर लाइन खींची हुई एलएसी, उसको हम एलएसी बोलते हैं। और भारत और पाकिस्तान के साथ जो लाइन सेपरेट करती है वो सिर्फ और सिर्फ जम्मू जम्मू एंड कश्मीर से ही पास होती है, जो कि 740 किलोमीटर लंबी लाइन है। लेकिन भारत के अंदर जो इंटरनेशनल बॉर्डर पास होती है, जिसकी सीमा रेखा 3323 किलोमीटर लंबी लाइन है और एलएसी चार हज़ार बासठ किलोमीटर लंबी लाइन है। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए, ये सीमा विवाद का जो कारण उपस्थित हुआ है दोनों कंट्री के बीच में, ये अंतर्राष्ट्रीय एक इनकी सरकार गिरने वाली है, पहली बात जीडीपी गिर रही है और लोगों का गुस्सा उस पर उतर रहा है। जिस प्रकार से उन्होंने ये पेंडेमिक में व्यवस्था करनी चाहिए, व्यवस्था करी नहीं है। और आज आप लोगों ने देखा होगा कि विश्व के अमेरिका ने तो पहले से ही धमकी दे दी है कि हमारी 2000 कंपनियां जो है वो रीलोकेट होकर के भारत के अंदर प्रस्थापित होगी। और दुनिया के जितने भी एडवांस कंट्री है, जिन जिन का वहां पे बिजनेस चल रहा है, वो बिजनेस तमाम वहां से हटा करके भारत में रीलोकेट करने की पूरी पूरी योजना बनाई जा रही है। और आज भारत ने जिस प्रकार से उनके जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है या उनके जो एप्लीकेशंस है, जो हम 59 एप्लीकेशंस यूज करते थे, उस पर बैन लगा करके उनका जितना जो धंधा होता था, उनका जो प्रॉफिट होता था, वो प्रॉफिट भी ठप हो गया है। प्रॉफिट तो छोड़ो, लेकिन चाइना एक ऐसा खिलाड़ी है, ऐसा उस पर दगाबाज चाइना है जो कि हमारी कोई भी इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशन को हैक कर सकता है, चाहे वो डिफेंस की। कारण क्या है कि उनके जितने भी मोबाइल टेक्नोलॉजी चल रही है, जितने भी ऐप्स चल रहे हैं, जितने भी एडवांस टेक्नोलॉजी के जो इंस्ट्रूमेंट चल रहे हैं, उसमें चाइना ने अपनी हर जगह पे कहीं ना कहीं कोई ऐसी त्रुटि रखी है जिससे कि सारी चीज़ों का वो लेखा जोखा कर सकता है। आज हमारा चाइना के साथ लगभग पाँच लाख करोड़ का जो बिजनेस चल रहा है उस पर भी बातें चल रही है। और वो व्यवसाय अगर ठप हो जाता है तो चाइना पूरी दुनिया से अलग थलग पड़ जाएगा। आज भी पूरी दुनिया ने चाइना के साथ अपना रिश्ता नाता तोड़ दिया है। तो मुझे पूरी पूरी उम्मीद है, देखो किसी भी कंट्री को अगर हराना है तो मात्र मात्र अटैक करने से उसके कुछ सैनिक मारे जाएंगे, हमारे कुछ सैनिक मारे जाएंगे, उससे उस चीज़ का कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा। लेकिन जिस कंट्री को अगर आपने धरती पे लाना है तो आर्थिक मोर्चे की लड़ाई से उसको नीचे गिराओ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के नीचे गिराओ, उनका जीडीपी को नीचे गिराओ। आज चाइना का सात या आठ जो जीडीपी चल रहा है या नौ जीडीपी चल रहा है, एक टाइम ग्यारह था, तो वो जीडीपी गिर करके अभी आश्चर्य नहीं होगा कि वो माइनस में भी चला जाए या दो या तीन या पांच में भी चला जाए। ये डिपेंड करता है। कारण क्या है कि भारत में जिस प्रकार प्रधानमंत्री जी ने एक महामंत्र दिया है कि हम स्वावलंबी बनेंगे, local vocal to local, and उन्होंने आत्मनिर्भर बनने का जो एक महामंत्र दिया है कि हम भारत में बनी हुई चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, जिससे कि जो भी प्रॉफिट है, जो भी इनकम है, वो भारत में रहेगी। और चाइना के साथ हमारा मुश्किल से एक लाख करोड़ या दो डेढ़ लाख करोड़ का ही उनके साथ व्यवसाय होगा, लेकिन हमने पाँच लाख करोड़ का जो उनके साथ जो डील किया हुआ है, जो बिजनेस डील चल रही है, इतना जल्दी तो हम उनके साथ तोड़ नहीं सकते, डब्ल्यूटीओ की जो संधि वगैरह होती है। लेकिन धीरे धीरे करके मुझे पूरी उम्मीद है कि जितने भी चाइनीज़ कंपनियां हैं उसको भारत से खदेड़ दी जाएगी और धीरे धीरे करके लोगों का जो जुस्सा गुस्सा आप लोग देख रहे होंगे टीवी के माध्यम से कि चीनी चीनी जितने भी सामान है, चीनी सामान का विरोध हो रहा है, बॉयकॉट हो रहा है और तमाम लोग को धीरे धीरे करके समझदारी में आ रही है कि हम चाइना का किसी भी प्रकार का सामान को भारत में विक्रय नहीं होने देंगे। अगर विक्रय होगा तो वही सामान का पैसा वो हमारे लोगों को मारने के लिए, हमारे सैनिकों को मारने के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो इसलिए ये चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए पहला था डिप्लोमेसी, जो पूरी दुनिया के साथ हमारी मौजूदा सरकार, भारत के प्रधानमंत्री जी ने जिस प्रकार से विदेश नीति के द्वारा पूरी पूरी दुनिया के देशों को अपनी तरफ कर लिया है। दूसरा आर्थिक मोर्चे पर और तीसरा सामरिक दृष्टि से युद्ध के मोर्चे पर, चाहे वो जल सीमा हो, चाहे वो वायुसेना हो, चाहे वो थल सेना हो, तमाम प्रकार से आज की डेट में हम सुरक्षित है, सुसज्जित है। चाइना का हर छोटा सा एक गलत स्टेप उसको कई सालों तक पीछे कर देगा। आज भारत 1962 का वो भारत नहीं है, आज भारत 2020 का अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी के साथ हमारी वायुसेना सुसज्जित है, अति आधुनिक युद्ध पोतों के साथ हमारी नौसेना सुसज्जित है और भारतीय जो हमारी थल सेना है उनके पास भी अति आधुनिक जो वेपन्स है, चाहे वो नाइट विजन डिवाइस हो, रडार सिस्टम हो, चाहे कोई भी एडवांस टेक्नोलॉजी की टैंक हो, इनसे हमारी सेना का जो मनोबल है ये सबसे ऊंचा मनोबल है। तो इस चीज़ को देखते हुए मुझे पूरी उम्मीद है कि किसी भी हालत में भारत जो है दुनिया के किसी भी देश के साथ पूरी तरह से मुकाबला करने के लिए सज्ज है, तैयार है और चाइना को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। किसी भी हालत में हम पीछे नहीं हटेंगे। पूरा देश, पूरा सैनिक हमारे भारतीय सेना के साथ है। आज जो दौलत बेग ओल्डी वाला एरिया है वहाँ मैं दो साल सर्विस करके आया हूँ, मुझे चप्पा चप्पा वहाँ से मालूम है। सियाचिन ग्लेशियर में भी वहाँ मैं छः महीने की सर्विस करके आया हूँ, जहाँ का जो तापमान है माइनस फिफ्टी थ्री डिग्री टेम्परेचर में जाता है। आप अंदाज़ा लगा सकता है माइनस फोर्टी फोर्टी डिग्री टेम्परेचर में शरीर में चलने वाला लहू जो है, खून, वो जम जाता है। अगर अखत्र के तौर पे, प्रयोग के तौर पे उबलता हुआ पानी को थर्मस से निकाल करके अगर हवा में फेंका जाए तो वो वहाँ पे बर्फ बन सकती है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि minus fifty three degree inclement weather में हमारे जाबाज सिपाही आज हमारी एक इंच जमीन चाइना न ले जाए, हमारे देश की आन बान शान को बनाने के लिए जरूरत पड़े तो अपनी जान की बाजी पर लगाने के लिए तैयार है। उस प्रकार के हमारे हाईएस्ट मनोबल वाले हमारे जो जवान है वहाँ पे तैनात है। आज हम और आप सुख चैन की नींद सो रहे हैं, उसके पीछे का कारण हमारे सेना वहाँ पे जाग रही है। थोड़ा सा भी आवाज़ आने से उसकी नींद खुल जा रही है। हमारे फाइटर आसमान में उड़ करके पूरा जायजा ले रहे हैं, हमारे ड्रोन चारों तरफ घूम रहे हैं और तमाम हमारी जो बॉर्डर लाइन है, तमाम पांचों राज्यों के अंदर पूरी तरह से सुसज्जित आर्मी को डिप्लॉयमेंट कर दिया है। चाहे वो जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख का एरिया हो, चाहे वो हिमाचल प्रदेश का एरिया हो, चाहे वो उत्तराखंड का एरिया हो, चाहे सिक्किम का एरिया हो, चाहे अरुणाचल प्रदेश का एरिया हो, ये पांचों बॉर्डर आज हमारी आर्मी एयरफोर्स के साथ सुसज्जित डिप्लॉयमेंट है। और मुझे पूरी उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास है कि जीत हमारी होगी, हमारे सैनिकों की होगी, हमारी वायुसेना की होगी, हमारे नौसेना की होगी और हमारी थल सेना की होगी। इतना ही कहकर मैं अपनी बात को यहीं पे विराम देता हूं। जय हिंद।